हेलो स्टूडेंट्स, मैं निखिल गुप्ता स्वागत करता हूं आप सभी का इस वीडियो में, जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट करने जा रहे हैं, pair of linear equations in two variables. आपने नाइन्थ क्लास में एक चैप्टर सीखा है linear equations in two variables, उसी से लिंक है थोड़ा बहुत ये pair of linear equations in two variables. अगर आपने वो अच्छे से सीखा है तो बहुत अच्छे से आप इसको समझ पाओगे, नहीं भी सीखा है तो कोई दिक्कत नहीं है। नाइन्थ का अपन पहले रिवाइज करेंगे, जो भी नाइन्थ का इस चैप्टर में काम आ रहा है वो सारा रिवाइज करेंगे और फिर टेंथ का पोर्शन शुरू करेंगे, इसलिए कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले आ, इसके नाम का मीनिंग थोड़ा समझ लेते हैं, इसको थोड़ा सा पोस्टमार्टम कर लेते हैं, ब्रेक कर लेते हैं। तो ब्रेक करोगे तो एक तो इसमें वर्ड आ रहा है पेयर, एक इसके पास है लीनियर इक्वेशंस, मतलब लीनियर और इक्वेशन को भी हम लोग अलग अलग ही समझेंगे वैसे तो, और एक है टू Variables या Variables समझ लो, ठीक है। तो इनके मीनिंग क्या होते हैं, एक तो ये सब हम समझेंगे। पेयर का मतलब होता है टू, मतलब एक साथ दो लोग आएंगे, अकेला नहीं आएगा। तो जो भी इक्वेशंस आएंगी एक साथ दो आएंगी, एक तो ये मीनिंग हुआ। दूसरा लीनियर इक्वेशंस क्या होती हैं, लीनियर इक्वेशंस उनको बोलते हैं, आपने नाइन्थ क्लास में सीखा होगा, तीन तरह की इक्वेशन सीखी होंगी। एक तो सीखी होंगी लीनियर, एक सीखी होगी क्वाड्रेटिक और एक सीखी होगी क्यूबिक। तीन तरह की सीखी होंगी, लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक। Polynomials सीखे होंगे या इक्वेशंस एक ही बात है वो तो। तो तीन ही नहीं होती, आगे भी और होती हैं, लेकिन ये तीन मोस्ट कॉमन नेम है, वो अपने को नाम के साथ याद होने चाहिए। तो लीनियर इक्वेशन का मतलब क्या होता है, लीनियर इक्वेशन होती है जिसमें वेरिएबल की मैक्सिमम पावर वन हो, या कह लो कि उसकी डिग्री वन हो। तो मैं यहां लिख देता हूं मैक्सिमम पावर ऑफ वेरिएबल, समझने वाली लैंग्वेज में मैक्सिमम पावर ऑफ वेरिएबल कितना होना चाहिए, वन, तो उसको लीनियर इक्वेशन बोलेंगे। वेरिएबल की पावर वन से ज्यादा नहीं होनी चाहिए कभी भी, तो वो लीनियर इक्वेशन है, ठीक है। तो पेयर में आएंगी पहली बात तो लीनियर इक्वेशंस होंगी, मतलब वेरिएबल की मैक्सिमम पावर वन होगी, दो इक्वेशंस एक साथ आएंगी और टू Variables होंगे। टोटल Variables होने कितने चाहिए, टू। जैसे जैसे अगर मैं एक एग्जांपल दूं तो two x plus three y minus five is equal to zero, ये एक इक्वेशन है। इसमें दो Variables दिख रहे हैं आपको, कौन, x एंड y, तो टू Variables हो गए। उसके अलावा लीनियर इक्वेशन है क्या, बिल्कुल है, क्योंकि x और y की जो मैक्सिमम पावर है, Variables कौन कौन से हैं यहां पर, x और y, तो जितने भी Variables हैं उनकी मैक्सिमम पावर वन होनी चाहिए, उससे ज्यादा बड़ी पावर नहीं होनी चाहिए, तब उसको लीनियर इक्वेशन बोलोगे। तो ये लीनियर इक्वेशन भी है। तो इस तरह की अगर दो इक्वेशंस एक साथ आ जाएं तो उनको pair of linear equations in two variables बोल देंगे।
हमने लास्ट ईयर तक मतलब नाइन्थ क्लास तक ये केवल इतना सीखा है कि एक सिंगल इक्वेशन आपको दी जाती थी, linear equation in two variables, और उस पे जो भी काम करने होते थे, जैसे उसका ग्राफ बनाना सीखा था आपने और उसके सॉल्यूशंस निकालने सीखे थे, काफी कुछ चीजें उसके बारे में सीखी थी। तो वो अब एक साथ दो इक्वेशंस के साथ करना है अपने को। बहुत सारी तो सेम चीजें ही करनी है। क्या क्या करना है, एक तो ग्राफ बनाना है और उसके सॉल्यूशंस निकालने हैं। तो एक साथ दो इक्वेशंस आएंगी और सारा काम वही काम करना है अपने को। तो अपन देखेंगे कैसे करना है, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी चीज अपन समझ लें, क्योंकि बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है। सेकंड चैप्टर आपका था Polynomials, थर्ड चैप्टर में आपके पास आ गया इक्वेशंस। तो Polynomials और इक्वेशंस में एक्चुअल में डिफरेंस क्या है, ये बहुत ही काम की चीज यहां पर है कि difference between polynomial and equation क्या होता है। बहुत छोटा सा डिफरेंस है, अगर रफ लैंग्वेज में समझने वाली भाषा में अगर अपन जाने तो बहुत छोटा सा डिफरेंस है। जैसे मान लो यहां पर लिखा हुआ है टू एक्स प्लस, इसी की मैं बात कर लूं, two x plus three y minus five, केवल इतना अगर लिखा हुआ है तो ये एक पॉलिनोमियल है। लेकिन अगर इसको लिख दिया two x plus three y minus five और इक्वल में कुछ भी डाल दिया, जरूरी नहीं है जीरो ही डालो, जीरो की जगह आप five, ten, fifteen, twenty, twenty five कुछ भी डाल दो, इक्वल में जेड डाल दो, कुछ भी डाल दो, मतलब इक्वल कहीं आ रहा है, लेफ्ट साइड कुछ है, राइट साइड कुछ है, इक्वल कहीं बीच में आ रहा है, तो वो इक्वेशन होती है। लेकिन अगर इक्वल का साइन नहीं है तो वो पॉलिनोमियल होगा। ये बात ध्यान देने वाली है। मतलब कोई भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आपके पास में है, ये एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के इक्वल में कुछ और नहीं दे रखा, सिंपल एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, तो वो एक पॉलिनोमियल है। लेकिन अगर उसके इक्वल में कुछ और है, इक्वल का साइन आपको कहीं दिख रहा है, तो वो एक इक्वेशन है। बस इतना डिफरेंस है और कुछ नहीं है डिफरेंस। पॉलिनोमियल इस तरह का होगा, इक्वेशन इस तरह की होगी, बस इक्वल का फर्क है, ये जान लो, और कोई डिफरेंस नहीं है। कैसा भी हो सकता है, यहां ये हो सकता है टू एक्स प्लस फाइव ही होता केवल, यहां पर लिख देते हैं two x plus five is equal to, मान लो टेन है, मान लो वाई है, मान लो जेड लिख दिया, कुछ भी लिख सकते हो, और वो भी लीनियर होने की जरूरत नहीं है। हो सकता है आप स्क्वायर लगाना चाह रहे हो, कुछ भी। मैं तो नॉर्मल पॉलिनोमियल और इक्वेशन में डिफरेंस बता रहा हूं आपको, लीनियर क्वाड्रेटिक की बात नहीं कर रहा अभी, ठीक है। तो पॉलिनोमियल और इक्वेशन में सिंपल इक्वल का फर्क है और कोई फर्क नहीं होता है, इसलिए बहुत सारी चीजें सिमिलर सी दिखती हैं आपको। Polynomials में हम लोग निकालते हैं जीरोस और इक्वेशंस के निकलते हैं रूट्स, क्वाड्रेटिक में जब भी निकालते हैं। खैर आगे आएगा, देखेंगे अपन, फिलहाल अपन इतना ही जाने। और अब थोड़ा बहुत हमें नाइन्थ क्लास का रिवाइज कर लेना चाहिए। नाइन्थ क्लास में हमने क्या क्या सीखा था? हमने सीखा हुआ है लीनियर इक्वेशन किसको बोलेंगे अपन? जिसमें वेरिएबल की मैक्सिमम पावर वन होगी। क्वाड्रेटिक इक्वेशन किसको बोलोगे? वेरिएबल की मैक्सिमम पावर टू होगी। क्यूबिक किसको बोलोगे? वेरिएबल की मैक्सिमम पावर थ्री होगी, तो वो क्यूबिक इक्वेशन हो जाएगी। Linear equation, quadratic equation, cubic equation. Polynomials में भी ऐसे चलते हैं, linear polynomial, quadratic polynomial, cubic polynomial, बस इक्वल का ही तो फर्क है, चीजें तो सेम ही है ना ऑलमोस्ट, तो उस तरह से चल रहा है। तो अब हमें ये जानना है, जैसे ये कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, वो एग्जाम्पल्स केवल इसलिए दिए हुए हैं ताकि हमें एग्जैक्ट समझ में आए कि हम किन इक्वेशंस की बात कर रहे हैं इस चैप्टर में, और दूसरी कौन-कौन सी हो भी सकती हैं, है ना। तो class 9th में इस तरह की चीजें अपन ने सीखी हैं कि अपन इसमें पहचानेंगे एक तो ये कि कितने वेरिएबल्स हैं, और दूसरा कि लीनियर है, क्वाड्रेटिक है, क्यूबिक पॉलिन इक्वेशन है, ये अपन पहचानेंगे। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो नंबर ऑफ Variables आप यहां पर आराम से देख सकते हो कि एक तो x दिख रहा है और एक y दिख रहा है, ठीक है। तो नंबर ऑफ Variables है टू। अब इक्वेशन आपकी लीनियर है, क्वाड्रेटिक है कि क्यूबिक है, कैसे पता चलेगा? जो भी Variables आपको दिखे हैं, x और y दिख रहे हैं यहां पर, उनकी मैक्सिमम पावर चेक करो। x की मैक्सिमम पावर तो वन है लेकिन y की टू है, अपने को तो मैक्सिमम वाले से मतलब है, तो y की मैक्सिमम पावर टू मिली है, किसी वेरिएबल की मैक्सिमम पावर टू मिली है, इसका मतलब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई। तो आप यहां पर लिखोगे quadratic equation, quadratic equation of two variables, quadratic equation of two variables, ये लिखा जाएगा इसको। सेम काम यहां पर, आप यहां पर देखो कि कितने Variables हैं, तीन दिख रहे हैं, x दिख रहा है, y दिख रहा है, z दिख रहा है। तीनों की पावर्स कितनी दिख रही है, क्योंकि पावर से लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक पहचान में आएगा। तीनों की पावर वन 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 दिख रही है, इसका मतलब लीनियर इक्वेशन है ये तो, क्योंकि मैक्सिमम पावर वन है, वन से ऊपर कोई पावर ही नहीं है किसी के पास में। तो ये क्या है, लीनियर इक्वेशन। आप यहां पर लिखोगे ये है लीनियर इक्वेशन ऑफ कितने Variables, तीन, three variables, three variables, linear equation of three variables, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड वाले पे बात करते हैं अपन, कितने वेरिएबल दिख रहे हैं यहां पर, अगेन टू Variables फर्स्ट की तरह, एक तो x है और एक y है, दो Variables यहां पर दिख रहे हैं। दोनों की मैक्सिमम पावर कितनी दिख रही है, वन, वन से ज्यादा कोई पावर नहीं है, इसका मतलब क्या हो गया, ये भी लीनियर इक्वेशन हो गई। तो यहां पर आप क्या लिखोगे, again linear equation but in two variables, ऊपर वाली थी थ्री Variables, यहां टू Variables, तो ये हो गई linear equation, linear equation in two variables, ठीक है, ये अपने को समझना था और यही हमारे काम की है। अभी देखेंगे और कौन-कौन से काम की आ रही है। हमें linear equation in two variables ही चाहिए, पेयर तो हम बना लेंगे, दूसरी एक और इस तरह की बना लेंगे, वो कोई दिक्कत नहीं है। इसकी देखते हैं, बात करते हैं कितने वेरिएबल, केवल एक, और कोई वेरिएबल है ही नहीं यहां पर। अब एक वेरिएबल है, उसकी मैक्सिमम पावर कितनी दिख रही है आपको, थ्री। थ्री से ज्यादा कोई पावर नहीं दिख रही, मतलब ये क्यूबिक इक्वेशन आ गई। थ्री पावर वाली इक्वेशन क्यूबिक होती है, तो आप लिखोगे cubic equation, cubic equation in one variable, एक ही वेरिएबल में है लेकिन क्यूबिक है। ठीक है, नेक्स्ट फिफ्थ वाले की बात करें तो यहां पर दो अपने को वेरिएबल्स दिख रहे हैं, एक्स एंड वाई, और दोनों वेरिएबल्स में मैक्सिमम पावर अगर आप देखो तो वन दिख रही है, तो दोनों वेरिएबल्स की मैक्सिमम पावर वन है, इसका मतलब लीनियर इक्वेशन हो गई है। तो अगर मैक्सिमम पावर वन है तो कौन सी इक्वेशन मानी जाएगी, लीनियर इक्वेशन। तो linear equation in two variables, क्योंकि एक्स और वाई दो वेरिएबल्स हैं, इन टू वेरिएबल्स। तो ये जरूरी नहीं है कि एक्स और वाई एक साइड ही लिखे हो, जैसे इन सब में इस तरफ लिखे हुए थे, इधर उधर भी लिखे हुए हो सकते हैं। हो सकता है कांस्टेंट टर्म ना दे रखी हो, जैसे यहाँ वन दे रखी है, यहाँ कांस्टेंट टर्म है ही नहीं, जीरो है, यहाँ फाइव है, तो नहीं दे रखी हो कोई दिक्कत नहीं है, वो जीरो है उस केस में। किसी भी फॉर्मेट में लिखा हुआ हो सकता है, आपको बस ये देखना है वेरिएबल हैं कितने और जो जो हैं उनकी मैक्सिमम पावर कितनी दिख रही है, बस, और कुछ नहीं देखना। अब लास्ट की बात करें तो four P square plus seven Q cube is equal to eight, तो यहां पी एंड क्यू दो वेरिएबल्स अपने को दिख रहे हैं, तो टू वेरिएबल्स यहां तक समझ में आता है, लेकिन इन वेरिएबल्स की मैक्सिमम पावर कितनी दिख रही है, पी की मैक्सिमम पावर टू है, क्यू की थ्री है, तो ओवरऑल मैक्सिमम पावर कितनी हो गई, three, that means cubic equation हो गई है। तो आप यहां पर लिखोगे कि cubic equation, cubic equation in two variables, two variables. ये जरूरी नहीं है कि केवल एक्स और वाई ही आए, हो सकता है पी और क्यू आ जाए, हो सकता है यू और वी आ जाए, एम और एन आ जाए, ए और बी आ जाए, कुछ भी आ सकता है। तो वेरिएबल अपने को पहचान में आना चाहिए, उसकी पावर कितनी है वो पता होनी चाहिए। एक और इंपॉर्टेंट बात यहां पर जो कंफ्यूज करती है स्टूडेंट्स को, वो ये करती है कि जैसे मान लो आपके पास यहां पर फाइव दिख रहा है, फाइव की पावर अगर यहां फोर आ जाती तो, या फाइव की पावर फोर नहीं आप थ्री मान लो, फाइव की पावर अगर यहां पर थ्री आ जाती तो एक्स की पावर वन है, इधर वाई की पावर टू है, लेकिन फाइव की पावर थ्री है, तो ये क्वाड्रेटिक होगी कि क्यूबिक होगी उस केस में? उस केस में भी ये क्वाड्रेटिक ही मानी जाएगी। अगर यहां थ्री की जगह थ्री हंड्रेड भी पावर आ जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अपने को फर्क सिर्फ पड़ता है वेरिएबल की पावर से।
कांस्टेंट की पावर से कोई फर्क नहीं पड़ता, 5 तो कांस्टेंट है, उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ने वाला। 5 की पावर 3 ले लो या 300 ले लो, 4 ले लो, 16 ले लो, कुछ ले लो, 5 की पावर कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर ये अंडर रूट 5 भी आ जाए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि सिर्फ वेरिएबल की पावर कंसीडर करनी है, कांस्टेंट की पावर को कंसीडर नहीं करना है। अगर आप ये जानना चाह रहे हो कि कौन सा पॉलिनोमियल है तो कौन सी इक्वेशन है तो, ठीक है। तो ये एक बात हुई। दूसरी बात वो यहां पर करते हैं अपन, देखो इस तरफ बता रहा हूं मैं। नाइन्थ में आपने एक चीज और सीखी थी, क्या सीखी थी कि कोई आपके पास linear equation in two variables दिख रहा है, जैसे यही एक linear equation in two variables है, मैं लिख देता हूं इसको, ये वाली थी अपने काम की कौन कौन सी है इस चैप्टर में अपन पढ़ेंगे इस टाइप की, ये थर्ड एंड फिफ्थ इस टाइप की इक्वेशंस पढ़ेंगे। तो थर्ड वाली इक्वेशन को ही मैं एक बार एग्जांपल के तौर पे यहाँ पर ले लेता हूँ, x minus y is equal to one, ये एक इक्वेशन दिख रही है अपने को, linear equation in two variables. अपन इसके सॉल्यूशंस सीखे थे कि कैसे निकालते हैं या क्या होते हैं, तो वो भी एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि सॉल्यूशंस क्या होते हैं। कोई आपको linear equation in two variables दिखे इस तरह की, तो उसके सॉल्यूशंस कैसे पहचाने कि जो दिया हुआ है वो इसका सॉल्यूशन है, या फिर कैसे निकालते हैं, ये सब बातें। तो मान लो एक पॉइंट अपन लेते हैं, मतलब सॉल्यूशन का मतलब वो x और y की वैल्यूज होती हैं। इस इक्वेशन का सॉल्यूशन मींस ऐसी x और y की वैल्यूज जो इसको सेटिस्फाई कर रही है। सेटिस्फाई मतलब बैलेंस कर रही है इक्वेशन को। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां पर x की वैल्यू 5 ले लूं और y की वैल्यू 4 ले लूं, अगर इसको पॉइंट फॉर्मेट में लिखे तो 5,4 लिखा जाएगा। पॉइंट फॉर्मेट में, ग्राफिकल फॉर्मेट में x, y लिखते हैं ना, ग्राफ बनाते हैं तो x, y लिखा जाता है, तो उस फॉर्मेट में अगर लिखें तो x है 5, y है 4, तो 5, 4 अपन लिखेंगे इस पर्टिकुलर पॉइंट को। अब चेक करते हैं कि ये जो लिखा हुआ है x और y की वैल्यूज, ये इसका सॉल्यूशन है क्या? ये कैसे चेक करें? रख दो उसमें, पता चल जाएगा। तो अगर आप इसमें रखते हो तो ये बन जाएगा 5 minus four is equal to one, तो 1 इज इक्वल टू 1, मतलब करेक्ट आ रहा है, इक्वेशन बैलेंस आ रही है। 1 इज इक्वल टू 2 तो नहीं आ रहा, जो दोनों तरफ है बराबर बातें हैं, 1 इज इक्वल टू 1 आ रहा है, बैलेंस हो रही है, बैलेंस हो रही है, इसका मतलब ये सॉल्यूशन इसको सेटिस्फाई कर रहा है। सेटिस्फाई करना बोलते हैं इसको। इसका मतलब ये जो लिखा हुआ है ये एक्चुअल में इसका सॉल्यूशन है। तो आप लिखोगे 5, 4 is a solution, solution of this equation, this equation, ठीक है। ये एक बात हुई। अब एक और बात करते हैं, एक तो यहां पर अपन ने देखा, एक और लेते हैं, चेक करते हैं, और दूसरा और सॉल्यूशन पॉसिबल है क्या, चेक कर लेते हैं एक बार। जैसे मान लो मैंने x की वैल्यू ली टेन और y की वैल्यू ले ली मैंने टू एक बार के लिए। मान लो एक दूसरा सॉल्यूशन लेके देखते हैं, x की वैल्यू टेन और y की वैल्यू टू रख के देखते हैं, क्या ये भी एक सॉल्यूशन है क्या, चेक करें। सो, रखो तो टेन माइनस y की जगह टू रख दिया और इक्वल में आया वन, तो ये हो गया eight is equal to one, तो eight is equal to one तो गलत बात हो गई, गलत इक्वेशन आ गई, इसका मतलब सेटिस्फाई नहीं कर रही, इसका मतलब ये जो अपन ने लिखा है वो इसका सॉल्यूशन नहीं है। जिस पॉइंट को रखने पर, जिस पर्टिकुलर पॉइंट, ये कौन सा पॉइंट था टेन कॉमा टू, ये पॉइंट अगर फॉर्मेट में बात करें तो पॉइंट फॉर्मेट में टेन कॉमा टू है, एक्स कॉमा वाई फॉर्मेट में, और इस पॉइंट को इस इक्वेशन में रखने पर इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये इसका सॉल्यूशन नहीं है, इसका ये मतलब होता है। ठीक है, तो आप यहां पर लिखोगे कि ten comma two is not is not a solution of this equation, this equation. ठीक है, ये अपन इसमें लिखेंगे। अब एक छोटा सा एग्जांपल और देता हूं कि क्या एक से ज्यादा सॉल्यूशन होते हैं क्या इसके, हो सकते हैं। देखो कैसे, मान लो अपन यहां पर एक और एग्जांपल ऊपर लिख देता हूं। मान लो x की वैल्यू आप लिखना चाह रहे हो सेवन और y की वैल्यू लिखना चाह रहे हो सिक्स, मतलब पॉइंट फॉर्मेट में बात करें तो सेवन कॉमा सिक्स है, मान लेते हैं एक बार ये वाला पॉइंट है। सो, ये बन जाएगा देखो seven minus six is equal to one, तो वन is equal to one, तो इसका मतलब ये भी एक इसका सॉल्यूशन है। तो बहुत सारे सॉल्यूशन पॉसिबल है, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस पॉसिबल है अगर एक इक्वेशन इस तरह की दिख रही है तो। बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स होंगे जो इसको सेटिस्फाई करेंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो इसको सेटिस्फाई नहीं करेंगे। तो जो सेटिस्फाई करेंगे वो उसके सॉल्यूशन है, जो सेटिस्फाई नहीं करेंगे वो इसके सॉल्यूशन नहीं है। सेटिस्फाई करने का मतलब क्या होता है, बैलेंस्ड इक्वेशन लास्ट में मिले, उसको बोलते हैं सेटिस्फाई करना, बस इतनी बात है। ठीक है, तो ये सॉल्यूशन का खेल है सारा linear equation in two variables में। इस तरह के पॉइंट्स आपको दिखें तो आप चेक कर सकते हो उसमें रख करके कि वो सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कर रहा है तो वो उसका सॉल्यूशन है, नहीं कर रहा है तो वो उसका सॉल्यूशन नहीं है। सिंपल इतनी सी बात है। ये पूरा अपने नाइन्थ क्लास में सीखा था, जितना भी मैंने अभी तक आपको बताया। एक छोटी सी चीज और सीखी थी नाइन्थ क्लास में, वो भी अपने को रिवाइज करना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा क्विक ओवरव्यू दे दूं पूरे चैप्टर में हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं। नाइन्थ क्लास में आपने एक छोटी सी चीज और सीखी थी कि इस तरह की कोई भी इक्वेशन आपको दिखे linear equation in two variables में, उसका ग्राफ कैसे बनाना है, क्योंकि ग्राफ अपने बहुत काम आएगा इस वाले चैप्टर में। 3.1 और 3.2 एक्सरसाइज पूरी तरीके से ग्राफ पे डिपेंड है, तो इसलिए वो नाइन्थ क्लास में जो आपने ग्राफ बनाना सीखा है वो अपने को एक बार यहां पर रिवाइज करना पड़ेगा और उसके बाद ही हम लोग आगे बढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं छोटा सा आपको ओवरव्यू दे दूं उस पूरे चैप्टर का जो अपन पढ़ने वाले हैं। तो क्या-क्या पढ़ेंगे इसमें, देखो अपन ने लास्ट ईयर सिर्फ एक ही इक्वेशन पढ़ी थी, linear equation in two variables. अब हम pair of linear equation in two variables पढ़ेंगे, मतलब इस तरह की दो इक्वेशंस को एक साथ सॉल्व करना सीखेंगे। तो सिंगल इक्वेशन को सॉल्व करना तो हमने नाइन्थ में सीख लिया था, अब दो एक साथ आ जाएं तो उसका सॉल्यूशन क्या होता है ये हम लोग टेंथ क्लास में सीखने वाले हैं। तो अपना पहला टॉपिक यही है, methods to solve pair of linear equation in two variables. Pair हटा दें तो केवल एक इक्वेशन की बात करें तो वो हमने नाइन्थ क्लास तक सीख लिया है। इस बार pair of linear equation in two variables के क्या क्या मेथड हो सकते हैं सॉल्व करने के, वो हम सीखेंगे। तो दो मेन मेथड्स हैं, अगर कैटेगरी वाइज डिवाइड करें तो दो मेन मेथड है। एक तो ग्राफिकल मेथड कि ग्राफ बना करके हम लोग सॉल्व कर सकते हैं इसको, सिंपल ग्राफ बनाने का मेथड वही है जो नाइन्थ क्लास में सीखा था, बस दो इक्वेशंस का एक साथ ग्राफ बनेगा, वो अपन देखेंगे कैसे बनेगा। लेकिन एक तो है ग्राफिकल मेथड, दूसरा है एल्जेब्रिक मेथड। अब एल्जेब्रिक मेथड में तीन मेथड्स हैं। सब्स्टिट्यूशन मेथड, उससे हम दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं, आंसर निकाल सकते हैं। एलिमिनेशन मेथड, और तीसरा है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। इन तीन मेथड्स का यूज लेकर के, ग्राफिकल मेथड के अलावा इन तीन मेथड्स का यूज लेकर के आप इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हो। इक्वेशन सॉल्व करने का मीनिंग क्या होता है? इक्वेशन सॉल्व करने का मीनिंग होता है एक्स की और वाई की वैल्यूज निकालना, जो वैल्यूज उसको सेटिस्फाई कर रही हैं उसको बोलते हैं इक्वेशन सॉल्व करना। ठीक है, तो इक्वेशन सॉल्व करने के ये दो मेथड्स हैं। इस मेथड के तीन पार्ट्स हैं, एक तरीके से तीन तरह से ये मेथड हम सीखेंगे। ये ग्राफिकल मेथड आपके आएगा 3.1 एंड 3.2 में, ये इसमें डिटेल में आएगा फुल। 3.3 में हम लोग सीखेंगे सब्स्टिट्यूशन मेथड, 3.4 में हम लोग सीखेंगे एलिमिनेशन मेथड, 3.5 एक्सरसाइज में आप सीखोगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, और 3.6 एक्सरसाइज में ये आ जाएगा equations reducible to a pair of linear equation in two variables. मतलब डायरेक्टली इक्वेशंस ऐसे नहीं दिखेंगी जो pair of linear equation in two variables हैं, उनसे थोड़ी सी ऊट पटांग सी इक्वेशंस दिखेंगी, लेकिन वो रिड्यूसिबल होंगी pair of linear equation in two variables में, मतलब उनको कन्वर्ट किया जा सकता है pair of linear equation in two variables में। और जब आप उनको कन्वर्ट कर लोगे तो इन मेथड्स में से किसी भी मेथड का इस्तेमाल करके आप उसका सॉल्यूशन भी निकाल लोगे। तो ये ओवरऑल काम करना है, और ये लास्ट वाला काम अपना 3.6 एक्सरसाइज में होगा। इस तरह से टोटल 6 एक्सरसाइजेस हमें सॉल्व करनी है, इसमें समझनी है, पढ़नी है। तो देखा जाए तो उस हिसाब से काफी बड़ा चैप्टर है, अच्छा खासा चैप्टर है, तो थोड़ा आराम आराम से शांति से पढ़ना है अपने को, जल्दबाजी नहीं करनी, आराम से हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। चैप्टर इजी है लेकिन बड़ा है, ठीक है, तो आराम से करेंगे। नाइन्थ का एक पोर्शन अपन ने रिवाइज किया, वो था ये वाला पोर्शन, लेकिन इससे भी जरूरी पोर्शन एक और है रिवाइज करने को, वो है ये ग्राफ कैसे बनाएं, बहुत ज्यादा यूज आएगा, मैंने पहले बता दिया आपको। यहाँ पर 3.1 3.2 दोनों डिपेंड है ग्राफिकल मेथड पे, तो ग्राफ जिसको बनाना नहीं आता स्टार्टिंग के दो एक्सरसाइज से उसके काम की नहीं है फिर, इसलिए ग्राफ तो बनाना पड़ेगा। तो ग्राफ बनाना हम लोग इससे रिवाइज कर लेते हैं। नाइन्थ क्लास में जो आपने सीखा था वो यहां से रिवाइज हो जाएगा आपका। Two x minus y is equal to six से कैसे बनाएंगे ध्यान से देखते हैं। आ, ग्राफ बनाने के लिए आपको दो पॉइंट्स निकालने होते हैं इसके, जो इसको सेटिस्फाई कर रहे होते हैं, मतलब इसके दो सॉल्यूशंस निकालने होते हैं, ऐसा कह सकते हो आप। दो सॉल्यूशंस या दो पॉइंट्स आपके पास आ जाएंगे, तो दो पॉइंट्स अगर आपके पास आ जाते हैं ग्राफ में कभी भी, तो उसको मिलाने पर एक स्ट्रेट लाइन बन जाती है, और इस तरह की जो इक्वेशंस होती हैं उनका ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन ही आता है। ये हमने सीखा हुआ है ना। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग फिर। निकालने का क्या तरीका है, दो पॉइंट्स निकालने का क्या तरीका है भाई? ग्राफ बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये दो पॉइंट्स चाहिए ना, लेकिन ये दो पॉइंट्स कैसे आए, वो दो पॉइंट्स निकालने का क्या तरीका है वो हम लोग डिस्कस करते हैं अभी। तो वो दो पॉइंट्स निकालने के लिए आप x की x कोमा y होते हैं पॉइंट्स, पॉइंट का फॉर्मेट हमेशा x कोमा y ही है। आप अपनी मर्जी से कोई भी x की वैल्यू एक चूज कर लो और वो यहां रख दो, उसके अकॉर्डिंग जो y की वैल्यू आए वो ले लो, उससे एक पॉइंट मिल जाएगा। ये काम जरूरी नहीं है केवल x की वैल्यू के लिए ही आप करो, आप y की वैल्यू के लिए भी कर सकते हो। मतलब आप अपनी मर्जी से कोई y की वैल्यू अज्यूम कर सकते हो जिसके रेस्पेक्ट में कुछ x की वैल्यू मिल जाएगी आपको, और उससे भी पॉइंट जनरेट हो जाएगा, एक क्रिएट हो जाएगा, एक पॉइंट मिल जाएगा जो इसका सॉल्यूशन होगा। हमें इस तरह के दो पॉइंट्स चाहिए बस, दो से ज्यादा बनाने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, शुरू करते हैं। मुझे बेस्ट लगता है, मतलब अपनी मर्जी से x और y की वैल्यू रखनी है कुछ भी, या तो x की रख दो या y की रख दो। तो मैं x की रखता हूं सबसे पहले। क्या रखूं, सबसे आसान वैल्यू होती है जीरो। जीरो में कोई कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ती, इसलिए मैं जीरो प्रीफर करता हूं। आपकी जो चॉइस है, आप जीरो लो, वन लो, टू लो, minus one, minus two, minus three, points में भी ले सकते हो। इवन पॉइंट्स में भी आप ले रहे हो, पॉइंट्स में आंसर आ रहा है, वो गलत नहीं है, लेकिन कोशिश ये करना कि पॉइंट्स में ना लो, ताकि अपने को ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना इजी हो जाए। आपको ग्राफ पेपर मिलेगा एग्जाम में इसके लिए, तो ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना इजी तब होगा जब पॉइंट्स में नहीं लोगे, ले लोगे तो गलत नहीं माना जाएगा। तो let x is equal to zero, अगर आपने x की वैल्यू जीरो ले ली तो two into zero minus y is equal to six, that means ये zero minus y is equal to six, तो यहां से माइनस वाई की वैल्यू सिक्स हो गई, तो y कितना हो जाएगा, माइनस उधर जाएगा तो माइनस सिक्स के इक्वल। तो पॉइंट क्या बना, पॉइंट बन गया जीरो कॉमा माइनस सिक्स।
ये पॉइंट बन गया x comma y, zero comma minus six, ठीक है। हमेशा पॉइंट को लिखना है x कॉमा वाई, एक्स पहले लिखा जाएगा, वाई बाद में लिखा जाएगा, ये फिक्स्ड है, इसमें कोई एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना अपनी तरफ से, ठीक है। एक और काम, आपने x की वैल्यू जीरो अज्यूम करी, आप x की वैल्यू वन अज्यूम कर लो, अब x की वैल्यू टू ले लो, कुछ और ले लो x की वैल्यू। x से बोर हो गए हो, y की वैल्यू ले लो, आपकी चॉइस है, चाहो तो x की कोई वैल्यू रख दो, चाहो तो y की कोई वैल्यू रख दो, बस जो पॉइंट है वो रिपीट नहीं होना चाहिए। तो y की वैल्यू जीरो रख देते हैं, जीरो रखना ज्यादा कंफर्टेबल लगता है मुझे as compare to other values, क्योंकि उससे कैलकुलेशन कम हो जाती है, जीरो से सब हट ही जाता है, तो इसलिए मैं जीरो प्रेफर करता हूँ। आपको अगर कुछ और वैल्यू कंफर्टेबल लगती है तो आप कुछ और रख लेना। y की जगह मैं यहाँ जीरो रख रहा हूँ और यहाँ पर सिक्स के इक्वल आ रहा है, तो two x is equal to six आ रहा है, तो x की वैल्यू सिक्स अपॉन टू से थ्री हो गई है, सिक्स अपॉन टू से थ्री हो गई, तो पॉइंट बना थ्री कॉमा जीरो। ये थोड़ा सा विशेष ध्यान देना है, x रिजल्ट में आया है तो थ्री कॉमा जीरो लिखना है, ना कि जीरो कॉमा थ्री। हमेशा पॉइंट x कॉमा वाई ही लिखा जाएगा, इसका विशेष ध्यान देना है, खास बात है ये, ठीक है। दो पॉइंट्स आपके सामने है, सिंपल ग्राफ बनाना है, एक्स्ट्रा कुछ नहीं सोचना, और बस कैसे बनाना है इस तरफ कर लेते हैं अपन, मैं यहां बना देता हूं। यह हमारा x है, ये y है, ठीक है, और ये अपना जीरो पॉइंट हो गया, और यहाँ पर वन, मैक्सिमम कितना जाना है, सिक्स तक जाना है, सिक्स मैक्सिमम दिख रहा है, तो one two three four five and six. Scale से आप इक्वल डिस्टेंसेस लोगे या फिर अगर ग्राफ पेपर पे बनाओगे तो एग्जैक्ट बनेगा, रफली बनाओगे तो थोड़ा सा ऑब्वियसली एक्यूरेसी कम आएगी, तो ग्राफ पेपर पे ही आप बनाना, अगर आपके पास ग्राफ पेपर है तो प्रैक्टिस उसी पे करोगे तो बहुत सही है, क्योंकि एग्जाम में तो आपको ग्राफ पेपर पे ही बनाना है, कॉपी पेन पे तो बनाना नहीं है। और अगर अभी ग्राफ पेपर नहीं है और कॉपी पेन पे बना रहे हो तो फिर आप एक काम करना, स्केल से एक एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे लेना है सारी डिस्टेंसेस, तो आपका सही डायग्राम बनेगा उसके बाद में, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं जीरो कॉमा माइनस सिक्स कहां पर प्लॉट किया जा सकता है। जीरो कॉमा माइनस सिक्स का मतलब है एक्स पे जीरो चलना है, एक्स एक्सिस पे, शुरू यहां से करते हैं हम लोग हमेशा, एक्स एक्सिस पे जीरो चलना है, मतलब लेफ्ट राइट नहीं चलना। अगर बोलता थ्री चलना है तो राइट साइड में थ्री चल लेते, बोलता माइनस टू चलना है तो लेफ्ट साइड में माइनस टू चल लेते। उसने बोला है जीरो चलना है, मतलब लेफ्ट राइट मूव ही नहीं करना। कहां मूव करना है, सीधा वाई एक्सिस पे माइनस सिक्स, सीधा यहां पर इधर उधर नहीं जाना, सीधा माइनस सिक्स पे जाना है, ये रहा।
एक पॉइंट तो ये मिला। दूसरा point three comma zero, three comma zero का मतलब क्या है, एक्स एक्सिस पे थ्री डिस्टेंस चलना है, तो एक्स एक्सिस पे हम थ्री डिस्टेंस पहुंचे यहां तक। उसके बाद वाई पर जीरो चलना है, मतलब ऊपर नीचे नहीं जाना, यहीं पर रहना है, तो ये दूसरा पॉइंट हो गया। अगर उसने बोला होता थ्री कॉमा टू तो हम लोग टू डिस्टेंस ऊपर जाते। अकॉर्डिंगली चलना होता है एक एक करके, पहले एक्स चलो फिर वाई चलो, ये बेस्ट तरीका है, ठीक है। इन दोनों को आप मिला दो आराम से, ये हमने दोनों इक्वेशंस को मतलब दोनों पॉइंट्स को मिला दिया, तो ये हमारी लाइन आ गई। अब इसके बाद लाइन आप यहां पर लिख दो कौन सी आई है, ये है two x minus y is equal to six. ये लाइन के एंड्स हमेशा इन्फाइनाइट तक जा रहे होते हैं तो एरो बना देते हैं हम लोग। दूसरा ये जो पॉइंट है उसका यहाँ पर वैल्यू लिखो, ये थ्री कॉमा जीरो पॉइंट है, ये कौन सा है, ये जीरो कॉमा माइनस सिक्स पॉइंट है। ये कंप्लीट इस तरह से बनाना है आपको पूरा प्रॉपर सिस्टमेटिकली। ये पूरे यहाँ पर लिखने हैं पॉइंट्स वगैरह कौन से आपने लिए थे, कौन से यहाँ प्लॉट किए हैं और इक्वेशन कौन सी प्लॉट की है, सिस्टमेटिक काम करना है पूरा एग्जाम में, ठीक है। तो ये तरीका है आ, किसी भी इस तरह की linear equation in two variables का ग्राफ बनाने का। पैटर्न फिक्स है, आपको एक वैल्यू x की अज्यूम करनी है, उससे y मिल जाएगा, पॉइंट मिल जाएगा। दूसरी वैल्यू भी आप चाहो तो वापस से x की अज्यूम कर लो, चाहो तो y की कोई वैल्यू ले लो, उससे दूसरी वैल्यू मिल जाएगी और दूसरा पॉइंट मिल जाएगा। दोनों पॉइंट्स को प्लॉट कर दो, काम खत्म, और कुछ नहीं करना, ठीक है।